Hey guys, welcome back to the another video of government job channel. तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ इंडियन नेवी में ग्रुप सी की सिविलियन की पोस्ट के लिए न्यू रिक्रूटमेंट आउट हो चुके हैं। तो इस न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में कंप्लीट जानकारी आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर भी देख सकते हैं और इस वीडियो में इस न्यू नोटिफिकेशन के बारे में कंप्लीट डिटेल्स बताने वाली हूँ, तो प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। तो गाइस ये जो न्यू रिक्रूटमेंट आउट हुआ है ये इंडियन नेवी की तरफ से ग्रुप सी की सिविलियन पर्सनल की पोस्ट के लिए होने वाला है। तो गाइस इस न्यू रिक्रूटमेंट में आप फॉर्म फिलअप करने वाले हैं वो एप्लीकेशन मोड ऑफलाइन तरीके से है, यानी कि जितने भी कैंडिडेट्स सब इंटरेस्टेड है या फिर एलिजिबल है तो वो सभी कैंडिडेट्स ऑफलाइन तरीके से फॉर्म जो है वो फिलअप कर पाएंगे। तो नेम ऑफ the post जो होने वाला है गाइज वो है सिविलियन मोटर ड्राइवर ओजी की post and pest control worker की पोस्ट के लिए होने वाला है। नंबर ऑफ वैकेंसीज बाईस रखी गई है। एज लिमिट जो मिनिमम एज बताई है वो है अठारह ईयर्स से लेकर मैक्सिमम एज पच्चीस इयर्स के बीच में, यानी अगर आपकी एज अठारह ईयर्स से लेकर पच्चीस के बीच में है तो आप फॉर्म फिलअप करने के लिए एलिजिबल होंगे। उसी के साथ गाइज एज रिलैक्सेशन जो है कैटेगरी वाइज आपको मिल जाता है। तो वैकेंसी डिटेल्स में आपको सिविलियन मोटर ड्राइवर की पोस्ट के लिए साउदर्न नेवल कमांड कोची में नंबर ऑफ वैकेंसीज टेन मिलेंगी। इसी के साथ गाइज पेस्ट कंट्रोल वर्कर के लिए जो वैकेंसीज रखी गई है वो Southern Naval Command Kochi and Andaman and Nicobar Command में रखी गई है, जो कि नंबर ऑफ वैकेंसीज है ट्वेल्व। दोनों जो वैकेंसीज मिलाकर ट्वेंटी टू वैकेंसीज इन दो पोस्ट के लिए रखी गई है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में गाइज सिविलियन मोटर ड्राइवर की पोस्ट के लिए मैट्रिकुलेशन पास होना चाहिए, यानी कि टेंथ अगर आपने कंप्लीट किया है किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से तो आप फॉर्म फिलअप करने के लिए एलिजिबल होंगे। उसी के साथ आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, एक valid driving licence heavy vehicle के लिए या फिर मोटरसाइकिल्स के लिए। वन ईयर का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको हैवी मोटर व्हीकल ड्राइव करने का। नेक्स्ट है पेस्ट कंट्रोल वर्कर। तो पेस्ट कंट्रोल वर्कर में भी गाइज अगर आपने टेंथ कंप्लीट किया है, मैट्रिकुलेशन कंप्लीट किया है किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से तो आप फॉर्म फिलअप करने के लिए एलिजिबल होंगे। आपके एबिलिटी जो है वो रीडिंग की, स्पीकिंग हिंदी लैंग्वेज या फिर आपकी रीजनल लैंग्वेज की आपकी एबिलिटी होनी चाहिए स्पीकिंग एंड रीडिंग में। एज लिमिट में अठारह ईयर्स से लेकर पच्चीस ईयर्स के बीच में है। तो पे स्केल जो रखा गया है गाइज वो है सिविलियन मोटर ड्राइवर की पोस्ट के लिए लेवल टू का पे स्केल मिलता है, जो कि nineteen thousand nine hundred rupees से स्टार्ट होकर sixty three thousand two hundred rupees तक बढ़ता है। पेस्ट कंट्रोल वर्कर के लिए लेवल वन का पेमेंट स्केल आपको मिलेगा, जो कि रुपीज एटीन थाउजेंड रुपीज से स्टार्ट होकर fifty six thousand nine hundred rupees तक आपकी पेमेंट बढ़ती है। सिलेक्शन जो प्रोसेस होता है वो complete short listing of applications पर है। उसके बाद आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा, स्किल टेस्ट होगा और प्रोविजनल अपॉइंटमेंट लेटर आपको मिल जाएगा। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फाइनली आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो गाइज अगर आप मतलब एलिजिबल है और इंटरेस्टेड है इन दो पोस्ट के लिए फॉर्म फिलअप करने के लिए तो स्टार्टिंग डेट जो है एप्लीकेशन को फिलअप करने का वो है thirty first of July. Thirty first of July से आप फॉर्म फिलअप कर पाओगे और लास्ट डेट होने वाला है twenty of August twenty twenty one तक, यानी कि last date twenty of August twenty twenty one तक आप फॉर्म फिलअप कर पाओगे, जो कि आपको ऑफलाइन तरीके से फॉर्म फिलअप करना है।
आप गाइज ऑफलाइन तरीके से फॉर्म फिलअप करना है तो आप स्पीड पोस्ट से भी भेज सकते हो या फिर नॉर्मल पोस्ट से भी भेज सकते हो। तो गाइज नीचे स्क्रॉल करने पर आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट लिंक्स में अप्लाई ऑफलाइन का फॉर्म मिल जाएगा जो कि आप देख सकते हैं। तो अप्लाई ऑफलाइन का फॉर्म कुछ इस तरीके से है गाइज, ये आपको प्रिंट निकालना है इसका और हैंड रिटन तरीके से फिलअप करके वो भेज देना है एड्रेस पर। तो गाइज इसी के साथ अगर आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है इस रिक्रूटमेंट के लिए तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आप यहाँ से डाउनलोड कर पाओगे। अगर आपने यहाँ पर क्लिक ने क्लिक किया तो आपके सामने कुछ इस तरीके से लिंक ओपन होगी जिसमें कंप्लीट पी डी एफ रखी गई है ऑफिशियल नोटिफिकेशन की। तो यहाँ पर गाइज आपको कंप्लीट जानकारी इस न्यू नोटिफिकेशन के बारे में मिल जाएगी जो कि नेवी इंडियन नेवी की तरफ से आउट किया गया है। उसी के साथ गाइज हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। तो गाइज इस हमारे ऑफिशियल वेबसाइट का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। उसी के साथ गाइज इसी वीडियो में मैंने कंप्लीट जानकारी आपको इस न्यू नोटिफिकेशन के बारे में दे दी है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो प्लीज लाइक कीजिए वीडियो को और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही न्यू अपडेटेड कंटेंट्स के लिए। Thank you all.